Hi everyone, welcome to my channel eat with Daljeet. तो आज एक और नवरात्रि स्पेशल रेसिपी बनाने जा रही हूँ। आज मैं बनाऊँगी साबूदाने की खीर। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है जिसे हम लो फ्लेम पर गैस पे रख देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे और घी को हम मेल्ट होने देंगे। जैसे ही हमारा घी मेल्ट हो जाएगा हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। यहाँ पर हाफ बाउल भर के मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। अब हम ड्राई फ्रूट्स को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और फिर एक बाउल में बाहर निकाल लेंगे और फिर हम इसी कढ़ाई को वापस से यूज़ करेंगे। तो इसी कढ़ाई में मैंने एक लीटर दूध लिया है और इसे बॉईल करने के लिए रख दिया है। अब हमारी जो गैस की फ्लेम है हम तेज कर देंगे और दूध को अच्छा उकाल लेंगे। फिर मीडियम फ्लेम पर हम गैस को एक लीटर दूध को जब तक वो पौन लीटर ना हो जाए जब तक पका लेंगे। उसके बाद इसमें हम सोक करे हुए sabudana डालेंगे। यहाँ पर मैंने पाँच से छः घंटे sabudana सोक कर लिए हैं और फिर हम हमारी खीर में डाल देंगे। अब हम इसे पकने देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। जब हमारे sabudana पक जाएँगे तो वो sabudana ऊपर आ जाएँगे और ट्रांसपेरेंट हो जाएँगे। इसका मतलब जो हमारा sabudana है वो पूरी तरीके से पक चुका है। अब हम इसमें शक्कर डालेंगे। मैंने यहाँ पर वन फोर्थ बाउल भर के शक्कर डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी सी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे पाँच सात मिनट और कुक करेंगे और अब हम इसमें जो हमारे रोस्टेड ड्राई फ्रूट्स थे अब हम उसे वो डालेंगे और इसे थोड़े देर के लिए और कुक करेंगे। फिर एक पिंच हम इसमें kesar डालेंगे और कुछ समय और कुक करेंगे और अच्छे से हिलाते हुए हमारी जो खीर है अब पूरी तरीके से तैयार है। तो आप इसे फ्रिज में रख के एकदम चिल्ड भी सर्व कर सकते हैं या गर्मा गर्म भी इसे आप सर्व कर सकते हैं। तो ऐसी और अच्छी रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Okay, bye bye.